नमस्कार आप सभी का घ्यान विड में स्वागत है लड़का हो या लड़की हर कोई चाहता है कि उसके चेरे का रंग साफ हो पर अक्सर काले दाग दब्बे, पिंपल्स, काला पन और सावली तवच्या के कारण चेरे की चमक फिकी पढ़ने लगती है ऐसे में कई सारे लोग पोचते हैं कि हमें गोरा होने के लिए क्या खाना चाहिए कुछ हज तक आप खाने में बदलाव करके चेरे को गोरा कर सकते हैं लेकिन ऐसा नहीं है कि आप गोरा होने के चकर में पोच्टिक आहार ही ना खाए तो चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे गोरा होने के लिए आप क्या क्या खा सकते हैं लेकिन उससे पहले आप हमारे ग्यानवी यूटुप चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना बुले और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें तो चलिए अब आपको बताते हैं कि गोरा होने के लिए आप क्या खा सकते हैं फेस पे ग्लो के लिए आप पाने ये दिख पिए पानी सरीर से विसले परदार्ट बाहर निकालता है जिससे कि आपकी त्वचा को पोशन मिलता है और आपका चेहरा गोरा और साफ होने लगेगा दूसरा पोइंट है आप हर रोच एक गिलास गाजर का जूस जरूर पिए गाजर में विटामिन A और C होता है जो सुन्दर त्वचा पाने के लिए उप्योगी है किसरा पोइंट यहां पर ही गोरा होने के लिए आप टमाटर, पालग, स्टोबरी, पपीता, संत्रे का जूस और कुछ ऐसे फलोर सबजिया ले जिनने खाने से आपका रण गोरा हो जाएगा सोयबिन में जिन्क और विटामिन C होता है, जो मुहाजे और इसकिन की समश्याओं को दूर करने में काफी कारगर है अपनी डाइट में आप सोया से बनी चीज़ों को ही खाए अगला है आप चाय और कौफी की जगे पर ग्रीन टी पिए ग्रीन टी तवचा का रंग निखारती है ग्रीन टी के फायदे हमने पिछले वीडियोस में बताए हैं आप चाहें तो देख सकते हैं अगला ही चुकंदर का रस आप रोज पिए चुकंदर का जो रस होता है वो आपका रंग निखारने में मदद करेगा तो आज के इस वीडियो में हमने आपको बताया गोरह होने के लिए आप कौन सी कौन सी चीजों का शेवन कर सकते हैं आप अपने पोश्टिक आहर को नाच सोड़ें लेकिन उसके साथ ही आप इन चीजों का इस्तमाल भी करें इससे के आपका चेरा गोरह होने लगेगा तो उमीद करते ही ग्यान वीडियो रूप चैनल का आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आये तो लाइक और शेयर करें फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ नमस्कार